आमिर साहब, एक जेनेरिक क्वेश्चन है, कुछ होने वाला है या बहुत कुछ होने वाला है?
ये एक्चुअली आजकल की सिचुएशन ये है कि जिन लोगों के पास आप समझते हैं कि इस आपकी सवाल का जवाब है, उनके पास जाएं तो वो आपसे पूछ लेते हैं कि फिर ਕੀ हो रहा है।
हाँ।
<laughs> तो वो इसलिए फ्लूइड है सिचुएशन जो है। मगर इस वक्त जो है ना दो इम्पॉर्टेंट इवेंट्स हैं जिसकी वजह से सारी अफरा तफरी आपको नज़र आ रही है। एक तो ऑफ कोर्स जो तैनाती चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, और दूसरा लॉन्ग मार्च का उसके साथ कोइंसाइड कर जाना, एक वक्त पे दोनों को होना, और ये जुड़ी हुई है। तैनाती के मतलब जो है हमने बड़ी कोशिश की है और अभी भी करेंगे कि इसके मुतल्लिक जो है ना लोगों ने अखबारों की जीनत बन गया, एडजेक्टिव लगा लगा के कहा है कि ये जर्नैल ऐसा है जैसे। हमारा ये कहना है कि जो इस लेवल पे पहुंचते हैं पाँच छः कैंडिडेट, वो सारे ही उनके अंदर एक खूबियाँ होती हैं। आगे ऑफ कोर्स किस्मत भी होती है, सिलेक्शन में क्राइटेरियन भी होता है, ज़ाती पसंद नापसंद भी चलती है, सियासत भी चल रही होती है, सब कुछ चल रहा होता है।
हम्म।
मगर बहरहाल किसी के उस पर ये ओपिनियन देना कि ये अच्छा बुरा, ये ज़रा नहीं, वो उससे कंट्रोवर्शियल बन जाता है।
ज़ेबा नहीं देता ये। हम्म।
मगर क्या करें, हम नहीं बना रहे, रूलिंग पार्टी रूलिंग कोलिशन बना रही है। आप देखें कि तीन लोगों ने, क्योंकि ये पर, ये कोई बात उस तरह की हम स्पेकुलेशन नहीं कर रहे, खुद पीडीएम की तरफ से बिलावल भुट्टो साहब ने कहा सब कुछ सदर के इर्द गिर्द घूम रहा है। बिलावल भुट्टो साहब ने कहा जी अगर ये इन्होंने कोई इस पर गड़बड़ करने की कोशिश की तैनाती के मसले पे, समरी जब आएगी तो बहुत ज़्यादा जो है ना फिर कंसिक्वेंसेज होंगे। उसके बाद इसहाक डार साहब सदर को मिलने जाते हैं। आज जो ख्वाजा आसिफ साहब ने एक तो उन्होंने ये क्लियर कर दिया है कि उन्होंने पहले भी कहा था वैसे कि तेईस तारीख को जो है ना इसकी समरी हम गवर्नमेंट को भेजेंगे, पीएम ऑफिस में आएगी, तो वो भी कह रहे हैं एक दो दिन में हो जाएगा, सब कुछ ठीक है। मगर साथ में उन्होंने कहा कि जनाब ये एक कहा जा रहा है कि सदर Pakistan वो जो समरी जाएगी गवर्नमेंट की तरफ से वो उसके ऊपर बैठ जाएंगे।
ऐसा ही है।
अब ये ख्वाजा साहब को क्यों कहना पड़ा, बिलावल को क्यों कहना पड़ा, डार साहब को जाके सदर Pakistan को क्या आ, क्यों मिलना पड़ा? अब इसके पीछे बहुत बड़ा क्यों है। तो क्यों कि अगर इंसान जाए तो फिर क्योंकि ये बार बार कहा जा रहा है तो उनके दिमाग में कुछ ना कुछ अंदेशे हैं।
हम्म।
क्या अंदेशे हो सकते हैं जो हमें कानूनी अंदेशे समझ आते हैं? एक तो सदर इम्पॉर्टेंट थे, अगर वो जो कानून साजी वाला जो तरीका कर रहे थे कि जिसके अंदर रिटेन किया जाना था, तो वो रिटेंशन की उसमें ज़्यादातर वो लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक कहा जा रहा था कि उनकी अगर लगाया जाता है और उनकी जो दो दिन का फड्डा है कि वो सताईस नवंबर को रिटायर हो रहे हैं और उनतीस को जो है ना इसकी नई अपॉइंटमेंट होनी है, वो दो दिन का जो गैप है, टेक्निकल हिच है, उसको दूर करने के लिए था।
हम्म। वो नई अपॉइंटमेंट हो गया।
मगर वो अभी क्योंकि जो हमने ये पॉइंट आउट किया था कि वो टाइम फ्रेम है कि इस टाइम फ्रेम में सदर बड़े आराम से डिले कर सकते हैं, वो अब लगता नहीं है कि वो सिचुएशन है। आगे आगे ये है कि मज़ीद उसमें ये कहा जा रहा है कि कानूनी पेचीदगियाँ ये हो सकती हैं उसके अंदर कि लेट से जो समरी आती है आर्मी की तरफ से जो कि डिफेंस मिनिस्ट्री में आएगी, और अगर उसमें उन्होंने पांच नाम दे दिए और पहला नाम आसिम मुनीर का, जनरल आसिम मुनीर का, वो क्योंकि उनकी रिटायरमेंट है तो इसलिए वो एक ये एक बन सकती है जिस पांच नाम भेज देंगे।
जी।
तो अगर फ़र्ज़ करें कि गवर्नमेंट, प्राइम मिनिस्टर और उनके एलाइज चाहें कि वो जनरल आसिम मुनीर को लगाना चाहें, तो सदर के पास जब समरी जाएगी तो वो उसके ऊपर लीगल ऑब्जेक्शन डाल सकते हैं।
ठीक है।
और वो कि जनाब ये जो दो दिन का मसला है ये आप कैसे इसको रिज़ॉल्व करेंगे और आपने वो नहीं किया, और आपने एक रवायत रही है कि समरी जो है उसमें से जो आर्मी की तरफ से आती है गवर्नमेंट उसी में से ही सिलेक्ट करती है, और ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो रवायात पे चलती रहीं। तो अभी एक रवायत ये भी रही है कि एक्सटेंशन का इशू जो दो दिन की है, कुछ लोग तो आसानी से कह देते हैं कि जी बड़े आराम से अगर आप उनको लेट से कि सताईस को रिटायर हो रहे हैं, पच्चीस छब्बीस को आप उनको आप उनको तरक्की दे देते हैं, फोर स्टार का अनाउंसमेंट कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली आता है।
अपॉइंट कर सकें अगर, ठीक है, ठीक है,
मगर कुछ लोग कह रहे हैं कि जनाब इसके अंदर एक मुश्किल बात यह है कि ऑफ कोर्स यहाँ पे कानून से ज़्यादा रवायात रही हैं कि फॉर एग्जांपल मंसूर उल हक साहब एडमिरल साहब थे, वो पैंतालीस दिन दो फोर स्टार जनरल रहे थे। फर, जो है एयर मार्शल फारूक फिरोज़ साहब, वो भी एक ज़माने में उनको भी इस तरीके से ही किया गया था।
इस तरह से आगे हाँ
मगर ये पहले ये बातें अदालतों में नहीं जाती थी, जिस तरह के जनरल कियानी की दफ़ा एक्सटेंशन के वक्त ये सवाल नहीं आया था, जनरल बाजवा की दफ़ा ये सवाल आ गया अदालत में और उन्होंने कहा जी कानून पता चला कानून एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो इसलिए वो आईनी तरमीम करनी पड़ी थी।
रेस हो रहा है।
तो ये चीज़ें जब अदालत सदर ये कर सकते हैं, अगर ये ऑब्जेक्शन लगा दें तो कौन फैसला करेगा कि वो सही ऑब्जेक्शन है नहीं, उसके लिए वो फिर अगर अदालत में ही जाएंगे ना, अदालत में इशू है टाइम फ्रेम, क्योंकि हर सूरत में उनतीस को क्योंकि जनरल बाजवा रिटायर हो जाएंगे उस वक्त एक नया आर्मी चीफ चाहिए।
अच्छा, लाजमी।
अगर अगर जनरल आसिम मुनीर का ये डिले हो जाता है, वो ऑब्जेक्शन लगा देते हैं और वो अदालत में मामला चल रहा है, तो डिले की वजह से ये इंतज़ार नहीं हो सकता कि वो हर सूरत में उनतीस को वो रिटायर हो जाते हैं, एक नया आर्मी चीफ चाहिए। सो एक सवाल है, इसके तशरीहों के सवाल हैं और सियासत के सवाल हैं जो कि जिसकी वजह से ये टेंशन पाई जा रही है। मैं नहीं कह रहा कि ऐसा होने जा रहा है, मगर ये तीन चार चीज़ें हैं जो सदर की, जो हमें समझ आई है कि सदर के ऊपर ये जो अंदेशे हैं क्यों हैं, तो ये तीन चार में से इम्कानात हैं जिसके ऊपर ये अंदेशे हो सकते हैं।
हम्म
दूसरा उसके अंदर जो है।
एक क्योंकि ये जुड़ गई है, इमरान खान ने लॉन्ग मार्च 26 को अनाउंस कर दिया।
जी।
अब एक ये डेट ये है कि जब प्रिसाइजली उससे एक दिन पहले 26 को या मैक्सिमम सताईस को जो है ना ये ये इन दो तीनों में ही ख्वाजा साहब ने भी कहा भी दो तीन दिन में हम ये करेंगे, तो लेट से चौबीस पच्चीस को भी होती तो उसके बाद एक इतना बड़ा जलसा करना तो वो एक अपना, अगर उनको इस पर एतराज़ात होंगे या उसके साथ एक पैकेज डील नहीं आती, वो ज़ाहिर चाहते हैं कि नया इलेक्शन हो।
मतलब स्टे है पिंडी में। ख्वाजा साहब ने था। हतमी हो जाएगा।
उनको ऑफ कोर्स मेरा ख्याल है वाइब्स जो आती हैं उससे पता चलता है कि वो कहते रहते हैं, मगर उनको कुछ नामों पे पसंदीदगी और नापसंदीदगी है। इमरान खान साहब इस तरह के अपने तसुरात देते रहे हैं, मगर कुछ इस तरह का रिएक्शन आता है, उनको अपने इलेक्शन नहीं मिलते तो वो फिर ये कुछ ही तरफ भी जा सकता है। तो ये मुझे मुझे फॉर एग्ज़ाम्पल ये कि क्या हो सकता है छब्बीस को, छब्बीस को इम्पॉर्टेंट बात ये आ गई है कि ये जो लॉन्ग मार्च हो रहा है उसका इख्तिताम वो पिंडी में कर रहे हैं।
जी।
पिंडी इस्लामाबाद से ज़्यादा ख़तरनाक है। इस्लामाबाद में जो 126 दिन का धरना था उसकी वजह से वो एक लिमिटेड एरिया में था, डी चौक में असम्बली भी खुली थी, पार्लियामेंट भी खुली थी, सेक्रेटेरिएट भी खुली था।
वो एक लिमिटेड एरिया है ना सारा। हम्म।
पिंडी से ये ब्लॉक्ड हो जाता है और पिंडी जीएचक्यू है, वहाँ पे पिंडी के अंदर फौजी यूनिटें हैं और वो सिविल मिलिट्री की एरियाज़ की वो आपस में मिक्स हुई हुई हैं, ये नहीं पता चलता।
हम्म।
तो रात मुझे इत्तेफाक हुआ एक डिनर में जाने का जहाँ दो चार रिटायर्ड जर्नैल भी थे, तो उन्होंने कहा कि बात यह है कि उनके अंदेशा ये था कि ये वो बड़े इस पे मुस्तरब थे, तो उनका इज़्तिराब इस वजह से था कि ये पिंडी में ये सारी फ़ौज की जो इज़्ज़त है वो सिंबलिज्म पे और इन्हीं रवायात पे है।
ठीक है।
उनके जी दो चार लोग जो हैं फॉर एग्ज़ाम्पल मॉब में से, तो वो शरारत कर दें, साजिश कर दें, बेवकूफ़ी कर दें कि एक फॉर एग्ज़ाम्पल पत्थर भी मार दें और उसकी एक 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 फिल्म बन जाए और वो सोशल मीडिया पे हो, तो उससे ही फ़र्क पड़ जाता है।
कुछ शरारत। पटाखा फोड़ दें।
सो ये बड़ी डेलिकेट इसलिए अगर कहने को कहा जा सकता है कि जनाब ये नहीं है, आप जो कह रही हैं कि ये कोई बड़ा कुछ होने वाला है या थोड़ा कुछ होने वाला है, बड़ा कुछ होने वाला है, मगर ये एक संगीन मामला है और ये संगीन रुख इख्तियार करता जा रहा है मज़ीद।
ठीक है।